बच्चों आज हम लोग पढ़ेंगे Exercise 5.2। Exercise 5.2 का पहला क्वेश्चन दिया हुआ है, कह रहे हैं fill in the blanks in the following table given that A is the first term, D is the common difference and A N the nth term of an A P. ठीक है, देखो ए क्या होता है, फर्स्ट टर्म होता है, हम पहले ही सीख चुके हैं। डी क्या होता है, कॉमन डिफरेंस होता है, और ए एन क्या होता है, वो क्या है, एनथ टर्म होता है। देखो यहाँ पर हमने ए एन की वैल्यू पहले ही सीखी है कि क्या होती है, A plus N minus one into D, यही हमारी ए एन होती है। ठीक है, तो इसमें देखो कुछ वैल्यूज़ दी हुई, जैसे एक टेबल है, इसमें ए की वैल्यू दी है, इसमें डी की वैल्यू दी है, इसमें एन की वैल्यू दी है, तो यहाँ हमें ए एन फाइंड करना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, ए की वैल्यू माइनस एट्टीन दी हुई है, पर यहाँ डी की वैल्यू नहीं दी हुई है, एन की वैल्यू दी हुई है और ए एन की वैल्यू दी हुई है। ठीक है, तो हमें डी की वैल्यू फाइंड करनी है, तो कोई एक ना एक वैल्यू क्या है, मिसिंग है, उसे ही हमें फाइंड करना है। देखते हैं, जैसे फर्स्ट वाले में क्या है, ए की वैल्यू है, डी की वैल्यू है, एन की वैल्यू है, तो कैसे फाइंड करेंगे। देखो बच्चा, ए की वैल्यू कितनी है, सेवन है, तो हम यहाँ पर लिख लेते हैं। देखो ए की वैल्यू कितनी है, सेवन है, डी की वैल्यू कितनी है, थ्री है, और एन की वैल्यू कितनी है, एट है। ठीक है, हमने सीखा है कि जो ए एन होता है, ए एन क्या होता है, A plus N minus one into D, यही तो फाइंड करना है। तो ए की वैल्यू यहाँ पर कितनी दी हुई है, सेवन दी हुई है, प्लस एन कितना दिया हुआ है, एट दिया हुआ है, माइनस वन इंटू डी की वैल्यू कितनी दी है, थ्री दी है। सबकी वैल्यू पुट कर लेंगे और सॉल्व कर लेंगे। ये सेवन मिल गया, ये प्लस ये कितना हो जाएगा, seven into three equals to seven plus ये कितना हो जाएगा, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, ये हमें मिल गया ट्वेंटी एट, ये आ गया हमारा ए एन। तो इस तरीके से हम वैल्यू को फाइंड कर लेंगे। ठीक है, तो इसकी वैल्यू क्या आ गई, ट्वेंटी एट। इसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट दिया हुआ है, इसमें ए की वैल्यू कितनी है, माइनस एट्टीन है, इसको भी देख लेते हैं। ए की वैल्यू जो दी है वो कितनी है, माइनस एट्टीन है, और डी की वैल्यू नहीं दी हुई है, डी की वैल्यू हमें निकालनी है, और एन की वैल्यू टेन है, एन की वैल्यू कितनी है, टेन है, और ए एन की वैल्यू जीरो है। ए एन हमें यहाँ पर कितना दिया हुआ है, जीरो, एनथ टर्म जो है वो क्या है, सॉरी जीरो है। ठीक है, हमें पता है कि जो ए एन होता है वो क्या होता है, A plus N minus one into D, यही तो होता है। ए एन की वैल्यू है क्या, जीरो है, तो यहाँ पर जीरो रख दो। ए की वैल्यू क्या है, ए की वैल्यू है माइनस एट्टीन, माइनस एट्टीन रख दो, प्लस एन की वैल्यू कितनी है, एन की वैल्यू बच्चा टेन है इसमें, तो यहाँ पर टेन माइनस वन और डी की वैल्यू हमें फाइंड करनी है। ठीक है, ये निगेटिव वैल्यू है ना, इसको इधर ले आओ तो पॉजिटिव की हो जाएगी, तो एट्टीन पॉजिटिव का हो गया और टेन से वन जाएगा तो यहाँ पर नाइन बचेगा। नाइन क्या है, डी के साथ मल्टीप्लाई है ना, तो इधर आएगा तो डिवाइड में हो जाएगा, नाइन टू जा एट्टीन, तो डी की वैल्यू कितनी मिल गई, टू मिल गई। तो इस तरीके से डी की वैल्यू हम लोग फाइंड कर लेंगे। तो अच्छा, डी की वैल्यू कितनी आ गई, टू। इसके बाद थर्ड पार्ट देखो दिया हुआ है, इसमें ए की वैल्यू फाइंड करनी है और बाकी सारी वैल्यूज़ दी हुई हैं, तो इसको भी देख लेते हैं हम लोग। देखो इसमें क्या क्या दिया हुआ है, इसमें ए हमें फाइंड करना है, ठीक है, डी की वैल्यू माइनस थ्री दी हुई है, एन की वैल्यू एटीन दी हुई है और ए एन की वैल्यू माइनस फाइव दी हुई है, ए एन की वैल्यू माइनस फाइव दी हुई है, ठीक है। हमें ए एन का फॉर्मूला पता है क्या होता है, A plus N minus one into D, यही तो होता है। ए एन की वैल्यू कितनी है, माइनस फाइव, यहाँ पर पुट कर दो। ए की वैल्यू फाइंड करनी है, एन माइनस वन, एन की वैल्यू एटीन है, एटीन माइनस वन, और डी की वैल्यू कितनी है, डी की वैल्यू है minus three, minus three, minus five equals to A. अब देखो ये माइनस जब इस प्लस से मल्टीप्लाई होगा तो माइनस हो जाएगा, और एटीन से वन सब्ट्रैक्ट हो जाएगा तो सेवनटीन, और इंटू थ्री है ही यहाँ पर, minus five equals to A, और ये कितना हो जाएगा फिफ्टी वन। इसको इधर भेज दो, जब इधर भेजेंगे तो माइनस फाइव और ये निगेटिव वैल्यू है इधर आएगी तो पॉजिटिव हो जाएगी, इक्वल्स टू ए, सब्ट्रैक्ट कर देंगे कितना मिल जाएगा, यहाँ पर मिल जाएगा फोर्टी सिक्स। तो इस तरीके से ए की वैल्यू कितनी मिल जाएगी, फोर्टी सिक्स मिल जाएगी। तो इसकी वैल्यू भी इस तरीके से हम लोग फाइंड कर लेंगे। इसके बाद फोर्थ पार्ट दिया हुआ है, ए की वैल्यू दी हुई है, डी की वैल्यू दी हुई है, सारी वैल्यूज लिख लेते हैं। देखो ए की वैल्यू दी है माइनस एटीन पॉइंट नाइन, ठीक है, और डी की वैल्यू दी हुई है टू पॉइंट फाइव, एन की वैल्यू निकालनी है, एन की वैल्यू हमें निकालनी है, और क्या दिया हुआ है, ए एन की वैल्यू थ्री पॉइंट सिक्स दी हुई है। जो ए एन है हमारा वो कितना है, थ्री पॉइंट सिक्स, ठीक है। अच्छा ए एन की प्लेस पर क्या लिख सकते हैं, ए एन ही तो फार्मूला होता है, A plus N minus one into D, भाई ए एन का ही तो फार्मूला है। और इधर कितना है, थ्री पॉइंट सिक्स है। ए की value minus eighteen point nine plus N की वैल्यू फाइंड करनी है, डी की value two point five equals to three point six. इस वैल्यू को इधर भेज दो इक्वल के, ये निगेटिव वैल्यू है, उधर जाएगी तो पॉजिटिव हो जाएगी, तो N minus one into two point five equals to three point six, और ये इधर आके पॉजिटिव हो गई तो eighteen point nine. N minus one into two point five equals to, इसको ऐड कर लेते हैं, ये कितना आ जाएगा, ये फिफ्टीन हो जाएगा, यहाँ टू, यहाँ पर टू, ठीक है। अब देखो यहाँ पर एन माइनस वन, ये क्या है, इसके साथ मल्टीप्लाई है ना, उधर भेज दो तो डिवाइड में आ जाएगा टू पॉइंट फाइव, पॉइंट से पॉइंट हट जाएगा, फाइव से डिवाइड करते हैं, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव फोर जा ट्वेंटी, फाइव फाइव जा twenty five, five nine times forty five, ठीक है। तो N minus one equals to कितना मिल गया, नाइन। तो एन की वैल्यू कितनी मिल जाएगी, नाइन, ये निगेटिव है, इधर आएगा तो पॉजिटिव, तो एन की वैल्यू हो जाएगी टेन। तो अच्छा इस तरीके से एन की वैल्यू हम लोग फाइंड कर लेंगे, कितनी आ गई, टेन आ गई ना। तो ये हो गई हमारी एन की वैल्यू। इसके बाद में फिफ्थ पार्ट दिया है, ए की वैल्यू दी हुई है, ए की वैल्यू कितनी है, थ्री पॉइंट फाइव है। सारी वैल्यू लिख लेते हैं। देखो ए की वैल्यू कितनी है, थ्री पॉइंट फाइव है, डी की वैल्यू कितनी है, जीरो है, और एन की वैल्यू कितनी है, एन की वैल्यू है वन जीरो फाइव। क्या फाइंड करना है, ए एन फाइंड करना है ना, हमें फाइंड करना है ए एन, ठीक है। हमें पता है कि ए एन क्या होता है, ए एन होता है A plus N minus one into D, ठीक है। वैल्यू पुट कर दो तो ए की वैल्यू three point five plus N की value one zero five minus one into D की वैल्यू कितनी है, डी की वैल्यू तो बच्चा जीरो दी हुई है, तो यहाँ पर जीरो रख देंगे, और जीरो से किसी भी नंबर को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या जीरो ही हो जाएगा, तो सिर्फ यहाँ पर बचेगा थ्री पॉइंट फाइव और यहाँ पर जीरो, तो बच्चा ए एन की वैल्यू यहाँ से मिल जाएगी थ्री पॉइंट फाइव और यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो ए एन की वैल्यू यहाँ पर मिल गई हमें थ्री पॉइंट फाइव। तो इस तरीके से फर्स्ट वाला क्वेश्चन हम लोग सॉल्व कर लेंगे। इसके बाद इसका सेकंड क्वेश्चन दिया हुआ है। सेकंड क्वेश्चन में कहा गया है choose the correct choice in the following and justify. देखो पहला क्वेश्चन दिया हुआ है, कहना thirteenth term of the A P, एक सीरीज़ दी हुई है। सीरीज़ क्या दी हुई है यहाँ पर लिख लेते हैं, गिवन टेन है, सेवन है, फोर है, ठीक है, ये एक सीरीज़ दी हुई है और कह रहे हैं इसका थर्टींथ टर्म क्या होगा, तीसवां टर्म क्या होगा, ठीक है। तो तीसवां टर्म मतलब एन की वैल्यू दी हुई है, एन की वैल्यू कितनी है थर्टी, तो तीसवां टर्म पूछ रहे हैं। अब अगर सीरीज़ को देखें तो जब सीरीज़ में पहला टर्म टेन है ना, तो मतलब पहला टर्म क्या होता है, ए होता है, तो ये हो गया हमारा ए, ठीक है। डी निकालते हैं, डी कैसे निकालेंगे, डी होता है हमारा A two minus A one, बाद वाले से पहले वाले को सबट्रैक्ट करते हैं, तो सेवन माइनस टेन, तो डी की वैल्यू कितनी हो गई, अगर इसको सबट्रैक्ट करेंगे तो माइनस की वैल्यू ज़्यादा है तो माइनस का यहाँ पर मिल जाएगा थ्री। डी की वैल्यू, ए की वैल्यू एंड एन की वैल्यू, तीन वैल्यू यहाँ पर तीनों मिल चुकी है। अब हमें पता है कि अगर ए एन फाइंड करना है, भाई एन थर्टीन्थ टर्म ही तो पूछ रहे हैं, मतलब ए थर्टी पूछ रहे हैं, तो ए एन इक्वल्स टू क्या होता है, A plus N minus one into D. हमसे पूछा क्या गया, तीसवां टर्म, तो तीसवां टर्म मतलब ए थर्टी, ठीक है। तो ए थर्टी होता क्या है, तो ए की वैल्यू यहाँ पर रख दो, ए की वैल्यू कितनी है टेन है, प्लस एन की वैल्यू कितनी है, एन की वैल्यू थर्टी है, माइनस वन इंटू डी की वैल्यू कितनी है, डी की वैल्यू माइनस थ्री है, तो कितना मिल जाएगा टेन, ये माइनस प्लस माइनस यहाँ हो जाएगा, और थर्टी से वन सबट्रैक्ट हो गया तो ट्वेंटी नाइन और इंटू ये थ्री, तो A thirty equals to ten, इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, थ्री टू जा सिक्स एंड टू एट। तो यहाँ से हमें ए थर्टी जो मिल गया वो हो गया हमारा माइनस सेवेंटी सेवन। तो इस तरीके से ये आंसर मिल जाएगा, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा हमारा, ठीक है। तो ए थर्टी की वैल्यू माइनस सेवेंटी सेवन मिल जाएगी। इसके बाद इसका सेकेंड पार्ट दिया हुआ है। सेकेंड पार्ट में क्या है, कह रहे हैं eleventh term of A P, इसका इस सीरीज का इलेवेंथ टर्म क्या होगा। इलेवेंथ का मतलब एन की वैल्यू पहले ही दी दी कितनी है, इलेवन है। इलेवेंथ टर्म चाहिए मतलब ए इलेवन चाहिए, ठीक है। क्या क्या दिया हुआ ये भी लिख लेते हैं। देखो ये है हमारा पहला टर्म, मतलब ए की वैल्यू कितनी है, माइनस थ्री, ठीक है। अब बी की वैल्यू फाइंड कर लेते हैं। डी की वैल्यू कैसे फाइंड करेंगे, हमें पता है डी इक्वल्स टू होता है A two minus A one होता है। तो ए टू की वैल्यू कितनी है, ए टू की वैल्यू है माइनस वन अपॉइंट टू, ये हमारा ए टू है, ये हमारा ए वन है, तो minus one upon minus one upon two और फिर माइनस का साइन है, और ए वन की वैल्यू कितनी है, ए वन की वैल्यू है माइनस थ्री, तो ब्रैकेट लगा के वैल्यू लिखेंगे माइनस थ्री, ठीक है। इसको आगे सॉल्व करते हैं। इधर है हमारा माइनस वन अपॉन टू, और ये देखो माइनस माइनस ये प्लस हो जाएगा, प्लस थ्री, इसका एलसीएम ले लो। इसका जब एलसीएम लेंगे तो टू और वन का एलसीएम टू ही आएगा, टू वन जा, जब टू से डिवाइड करेंगे टू वन जा टू, वन आएगा, वन ऊपर मल्टीप्लाई होकर माइनस वन, वन से डिवाइड करेंगे तो टू मिलेगा और टू ऊपर मल्टीप्लाई हो जाएगा सिक्स, ये आ गया फाइव अपॉन टू, ये हमें बच्चा डी मिल गया, डी मिल गया फाइव अपॉन टू। अब हमें क्या फाइंड करना है, ए एन ही तो फाइंड करना है। कौन सा टर्म चाहिए, ए इलेवन चाहिए। और एक बात हमने पहले ही सीखी है कि ए इलेवन को अगर हम इस तरीके से लिखें ए प्लस टेन डी लिख सकते हैं। हमने पहले ही बताया कि अगर यहाँ पर ए इलेवन पूछ रहा है तो यहाँ पर एक टर्म कम हो जाता है, तो ए इलेवन का मतलब है ए प्लस टेन डी भी लिख सकते हैं, ठीक है। या फॉर्मूला यूज कर सकते हो, एन की वैल्यू पुट कर सकते हो, एन की वैल्यू टेन ही तो पुट करोगे भाई, एन की वैल्यू कितनी टेन ही, इलेवन ही तो है, तो इलेवन जैसे ही रखेंगे एक सब्ट्रैक्ट हो जाएगा तो टेन ही तो मिलेगा, ठीक है। तो डायरेक्ट भी इस तरीके से कर सकते हैं कि ए इलेवन अगर हमें फाइंड करना है तो ए इलेवन क्या होता है, ए प्लस टेन डी होता है। तो A eleven equals to A की वैल्यू कितनी है, ए की वैल्यू है हमारी minus three, minus three plus ten into D की वैल्यू कितनी है five upon two, five by two, two से डिवाइड कर देंगे टू फाइव जा टेन, तो A eleven equals to minus three और ये फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो ट्वेंटी फाइव से थ्री सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, कितना बचेगा ट्वेंटी टू। ये आ गई हमारी ए इलेवन की वैल्यू। कौन सा ऑप्शन होगा, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। तो बी वाला ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से सेकंड वाला क्वेश्चन भी कंप्लीट हो जाता है यहाँ पर।
इसके बाद थर्ड क्वेश्चन दिया हुआ है, कह रहा है in the following APs find the missing term in the boxes. ये कुछ क्वेश्चन दिए हुए हैं, इसमें मिसिंग टर्म है, ये फाइंड करने हैं, ठीक है। अच्छा, इसमें पहला क्वेश्चन अगर देखा जाए तो पहले क्वेश्चन में देखो तीन टर्म दिए हुए हैं, एक टर्म है यहाँ पर, दूसरा यहाँ पर आएगा और तीसरा यहाँ पर है। इसमें पहले वाले को ए वन बोलते हैं, दूसरे वाले को हम ए टू बोलते हैं ना, तो हमें दूसरे में ए टू फाइंड करना है, ठीक है। इसमें हमें ए वन फाइंड करना है और ये हमारा ए टू है और यहाँ पर हमें ए थ्री फाइंड करना है, ठीक है। इसमें ये ए वन दिया है, ए टू फाइंड करना है, ए थ्री फाइंड करना है, ठीक है। इसमें ये ए वन दिया है, ए टू फाइंड करना है, ए थ्री फाइंड करना है, ए फोर फाइंड करना है और ए फाइव भी फाइंड करना है। इसमें देखो ए वन फाइंड करना है, ए टू हमें दिया है, ए थ्री फाइंड करना है, ए फोर फाइंड करना है और ए फाइव फाइंड करना है, ठीक है। देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे किया जाएगा, ध्यान से देखना। जैसे पहला क्वेश्चन है, पहले क्वेश्चन तो बहुत आसान है। फर्स्ट में पूछा गया टू है और यहाँ पर ए टू और यहाँ ट्वेंटी सिक्स, तो ये बहुत ही आसान है। देखो फर्स्ट वाला कर रहे हैं सबसे पहले, क्या दिया है देखो ए वन की वैल्यू टू दी हुई है, ए वन की वैल्यू कितनी दी है, टू दी हुई है, ठीक है। ए टू हमें फाइंड करना है, ठीक है। ए थ्री हमें कितना दिया है, ए थ्री हमें दिया है ट्वेंटी सिक्स, ठीक है। अच्छा, ए थ्री को और भी एक तरीके से लिख सकते हो ना, हमें पता है कि ए थ्री जो होता है उसको हम लिख सकते हैं ए प्लस टू डी, लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते, ठीक है, ए प्लस टू डी। और ए थ्री की वैल्यू है कितनी, ट्वेंटी सिक्स है ना, ए थ्री की वैल्यू कितनी, ट्वेंटी सिक्स, तो इसकी प्लेस पर हम पुट कर देंगे twenty six equals to A plus, और ए की वैल्यू कितनी है, देखो यही तो हमारा ए है भाई, जो पहला टर्म है ए वन टू, वही तुम्हारा फर्स्ट टर्म ए की वैल्यू है, तो इसकी वैल्यू है हमारी टू और यहाँ पर है टू डी, इस टू को इधर ले आओ तो twenty six minus two equals to two D, subtract कर देंगे तो twenty four equals to two D, तो डी की वैल्यू कितनी मिल जाएगी, twenty four upon two, two twelve times, तो डी की वैल्यू बच्चा मिल जाएगी ट्वेल्व, डी की वैल्यू ट्वेल्व आ गई, ठीक है। जब डी की वैल्यू ट्वेल्व आ गई तो क्या ए टू नहीं फाइंड होगा? हमें पता है कि ए टू क्या होता है, ए टू होता है ए प्लस डी। भाई ए वन क्या होता था, ए होता था, ए टू क्या होता था, ए प्लस डी होता था या ए प्लस वन डी होता था, फिर ए थ्री क्या होता था, ए प्लस टू डी होता था, यही तो हमने सीखा था, ठीक है। तो ए टू की वैल्यू ए प्लस डी, तो ए टू हमारा हो जाएगा, ए की वैल्यू कितनी है, ए की वैल्यू है हमारी टू और डी की वैल्यू कितनी आई है ट्वेल्व, ऐड कर लेंगे तो ए टू की वैल्यू कितनी हो जाएगी फोर्टीन। तो इस तरीके से मिसिंग टर्म हम लोग फाइंड कर लेंगे। तो पहला मिसिंग टर्म क्या था, ए टू था ना, तो ए टू की वैल्यू हमने फाइंड कर ली, कितना हो गया, फोर्टीन हो गया, ठीक है। इसके बाद इसका सेकंड क्वेश्चन देखो दिया हुआ है। अब सेकंड क्वेश्चन को कैसे किया जाएगा, <clears throat> ध्यान से देखना। सेकंड क्वेश्चन ए वन फाइंड करना है, ठीक है। ए टू हमें दिया है कितना है, थर्टीन है। ए थ्री भी फाइंड करना है और ए फोर दिया है थ्री है, ठीक है। देखो कैसे करेंगे, यहाँ से ए टू को अलग लिख लो, A two equals to thirteen दिया है। अच्छा ए टू को ये भी तो लिख सकते हैं क्या, ए प्लस डी लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते? एक बार फिर से सीख लो। देखो जो ए वन होता है वो हमारा ए के इक्वल होता है फर्स्ट टर्म। ए टू क्या होता है, ए प्लस डी होता है, ठीक है। ए टू मतलब ए प्लस डी या A plus one D. A three क्या होता है, ए प्लस टू डी होता है। यहाँ थ्री है तो यहाँ टू, यहाँ टू है तो यहाँ वन। ए फोर क्या होता है, A plus three D. A five क्या होता है, ए प्लस फोर डी, ठीक है। इसी तरीके से ए सिक्स क्या होगा, ए प्लस फाइव डी। हमेशा क्या होगा, सिक्स है तो यहाँ फाइव, यहाँ फाइव है तो ए फोर, एक कम हो जाएगा, ठीक है। तो अब देखो <clears throat> यहाँ पर ए टू का मतलब A plus D equals to thirteen, ये हमारी हो गई पहली इक्वेशन। अब दूसरा देखो, यहाँ ए फोर दिया है तो ए फोर को हम ऐसे भी तो लिख सकते हैं, A four equals to three. A four को लिख सकते हैं A plus three D, A plus three D लिख सकते हैं। तो A plus three D equals to कितना, थ्री। इसे दूसरी इक्वेशन कर लो, ठीक है। अब इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व कर लो, तो यहाँ पर लिख लेंगे from equation one and two. One वाली इक्वेशन क्या है, A plus D equals to thirteen, और दूसरी क्या है, A plus three D equals to three, ठीक है। अब देखो साइन चेंज करो, क्योंकि सबट्रैक्शन में साइन चेंज करने पड़ेंगे, तो ये निगेटिव हो जाएगा, ये निगेटिव और ये निगेटिव, ये निगेटिव का ये पॉजिटिव का है, आपस में सबट्रैक्ट हो जाएंगे। ये देखो निगेटिव की वैल्यू थ्री है और प्लस की वैल्यू सिर्फ वन है, तो थ्री से वन जाएगा तो बचेगा टू डी, और निगेटिव की वैल्यू ज़्यादा है तो माइनस का साइन, इक्वल्स टू थर्टीन ज़्यादा है थ्री कम है, ठीक है। तो निगेटिव वैल्यू क्या है, कम है, थर्टीन से थ्री जाएगा टेन बचेगा, और प्लस का ही थ्री रहेगा। क्यों रहेगा, क्योंकि पॉजिटिव वैल्यू यहाँ पर ज़्यादा है। अब यहाँ क्या करो, माइनस टू क्या है, डी के साथ मल्टीप्लाई है, और जब मल्टीप्लाई है तो दूसरी तरफ भेज देंगे तो डिवाइड में आ जाएगा, टू फाइव जा टेन, तो डी की वैल्यू यहाँ पर हमें मिल जाएगी माइनस फाइव। अच्छा डी की वैल्यू निकाल आई, और जैसे ही डी की वैल्यू निकाल आई अब सब निकल आएगा। देखो कैसे, हमें क्या क्या फाइंड करना था, सबसे पहले हमें फाइंड करना था ए वन। तो ए वन देखो, ए वन को फाइंड करने के लिए डी की वैल्यू को किसी एक इक्वेशन में पुट कर दो, चाहे फर्स्ट में पुट कर दो चाहे सेकंड में पुट कर दो। यहाँ पर हम लोग लिख लेते हैं value of D put in equation one. Equation one में पुट कर रहे हैं। इक्वेशन वन क्या है हमारी, A plus D equals to thirteen. यहाँ पर लिख लेते हैं A plus D equals to thirteen. D की वैल्यू कितनी है, माइनस फाइव है। डी की वैल्यू कितनी, माइनस फाइव है ना, पुट कर दो। तो A minus five equals to thirteen, five को उधर भेज देंगे और जब उधर भेजेंगे तो ये पॉजिटिव का हो जाएगा, तो यहाँ से ए की वैल्यू मिल जाएगी हमें एटीन।
ए की वैल्यू आ गई, ठीक है। और जब ए की वैल्यू आ गई तो हम ए फोर भी निकाल लेंगे। ये ए क्या है, ये ए वन ही तो है, पहला टर्म आ चुका है। अब सॉरी ए थ्री देखते हैं। Now A three, A three find करना था ना, तो ए थ्री क्या हो जाएगा, ए प्लस टू डी। तो A three equals to A की वैल्यू कितनी है, एटीन प्लस टू इंटू डी की वैल्यू कितनी है, माइनस फाइव। एटीन ये कितना हो जाए, टू फाइव जा टेन, सबट्रैक्ट करेंगे तो ए थ्री की वैल्यू एट, ठीक है। तो इस तरीके से हम कौन कौन से ए वन और ए थ्री को फाइंड कर लेंगे, ठीक है। तो दोनों वैल्यू इस तरीके से फाइंड हो जाएंगी। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन भी हमारा कंप्लीट हो जाता है। इसके बाद देखो थर्ड पार्ट दिया हुआ है, थर्ड पार्ट में ए वन दिया हुआ है पर ए टू ए थ्री नहीं है, और लास्ट पार्ट ए फोर दिया हुआ है। इसको भी देख लो। थर्ड क्वेश्चन है, थर्ड क्वेश्चन में ए वन दिया है, ए वन का मतलब ए की वैल्यू फर्स्ट टर्म ये दिया हुआ है। क्या क्या फाइंड करना है, ए टू फाइंड करना है, ए थ्री फाइंड करना है और ए फोर भी दिया हुआ है। ए फोर कितना है, मिक्स फ्रैक्शन दिया हुआ है, ये कितना हो जाएगा, इसको मल्टीप्लाई करेंगे, इसको प्लस करेंगे, नाइन टू जा एटीन, एटीन में वन ऐड होगा तो nineteen upon two. A four की वैल्यू भी दी हुई है। देखो अच्छा, ए फोर को हम क्या लिख सकते हैं, ए फोर को ऐसे भी तो लिख सकते हैं ए प्लस थ्री डी, भाई ए फोर को ए प्लस थ्री डी लिख सकते हो, और ए फोर की वैल्यू है क्या, nineteen upon two, nineteen upon two. और देखो ए की वैल्यू यहाँ पर दी हुई है, कितनी है, फाइव, तो ए की प्लेस पर हम फाइव पुट कर सकते हैं, plus three D equals to nineteen upon two, five add है उधर भेज दो, सबट्रैक्ट हो जाएगा, nineteen upon two minus five, three D equals to nineteen. अब देखो टू एल सी एम हो जाएगा, ये नाइनटीन ही रहेगा और टू फाइव जा यहाँ पर टेन मिल जाएगा। Then three D equals to nine upon two, D की वैल्यू कितनी मिल जाएगी, थ्री क्या है मल्टीप्लाई है ना इसके साथ, इधर भेज दो डिवाइड में आ जाएगा, तो nine upon two into divide में आ गया, थ्री थ्री जा नाइन, डी की वैल्यू थ्री बाई टू, तो डी की वैल्यू बच्चा मिल गई थ्री बाई टू। और जब डी की वैल्यू मिल गई अब सारे टर्म निकल आएंगे। देखो ए टू कैसे निकलेगा, ए टू हमें पता है क्या होता है, ए प्लस डी होता है, तो A two equals to A की वैल्यू कितनी है, पहला टर्म फाइव दिया हुआ है और डी की वैल्यू कितनी है three upon two, three by two. इसको एलसीएम लेके सॉल्व कर लो, जब एलसीएम लेके सॉल्व करेंगे टू फाइव जा टेन प्लस थ्री अपॉन टू, मतलब यहाँ पर ए टू की वैल्यू हो जाएगी थर्टीन अपॉन टू, ठीक है, ये ए टू की वैल्यू आ गई। इसके बाद क्या फाइंड करना है, ए थ्री फाइंड करना है ना, And A three find कर लेते हैं। ए थ्री क्या हो जाएगा, A plus two D, then A three equals to A की वैल्यू फाइव है, टू इंटू डी की वैल्यू कितनी थी, डी की वैल्यू थ्री अपॉइंट टू है, थ्री बाई टू, टू से टू कैंसिल, तो ए थ्री की वैल्यू मिल जाएगी फाइव प्लस थ्री, मतलब ए थ्री की वैल्यू कितनी आ गई, एट। तो तो इस तरीके से हम ए टू और ए थ्री दोनों वैल्यू फाइंड कर लेंगे जो कि क्वेश्चन में बोली गई थी, ठीक है। ए टू और ए थ्री दोनों फाइंड आ जाएंगी, फाइंड हो जाएंगी। अब क्या करें, अब इसके बाद में देखो फोर्थ क्वेश्चन दिया हुआ है। फोर्थ क्वेश्चन में क्या कहा गया है, ए वन दिया हुआ है, A two, A three, A four, A five नहीं दी हुई है, यहाँ पर ए सिक्स दिया हुआ है। ये क्या है, ए सिक्स की वैल्यू है, ये वैल्यू लिख लेते हैं, ठीक है। देखो फोर्थ क्वेश्चन में ए वन गिवन है, कितना है, माइनस फोर है, और इन वैल्यूज़ को नहीं लिख रहे हैं, A two, A three, A four, A five ये हमें फाइंड करने हैं। ए सिक्स लिख लेते हैं, ए सिक्स कितना है, सिक्स है, ठीक है। अच्छा ए वन को तो हम जानते हैं कि ए वन को ही तो ए बोला जाता है जिसकी वैल्यू यहाँ पर फोर दी हुई है, ठीक है। और ए सिक्स को क्या है, ए सिक्स को हम लिख सकते हैं ए प्लस फाइव डी, लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते भाई। ए सिक्स क्या होता है, ए प्लस फाइव डी होता है, जिसकी वैल्यू कितनी दी हुई है, सिक्स दी हुई है। और ए की वैल्यू बच्चा यहाँ माइनस फोर है, ए की वैल्यू माइनस फोर है, यहाँ पर पुट कर दो तो minus four plus five D equals to six, minus four को इधर भेज दो, five D equals to six, ये निगेटिव है इधर आ जाएगा तो पॉजिटिव वैल्यू हो जाएगी। तो देखो five D equals to ten, then D equals to ten upon five, five two जा टेन, डी की वैल्यू आ गई यहाँ पर टू। तो इस तरीके से डी की वैल्यू तो हमने फाइंड कर ली, लेकिन अब हमें टर्म कौन कौन से निकालने हैं। देखो सबसे पहले हमें निकालना है ए टू। तो बच्चा ए टू होता क्या है, ए प्लस, यहाँ पर लिख लेना so A two equals to A plus D होता है ना। तो ए की वैल्यू क्या है, ए की वैल्यू है माइनस फोर, पहला टर्म माइनस फोर, और डी की वैल्यू क्या है, टू है। तो बच्चा ए टू की वैल्यू तो यहाँ पर मिल गई माइनस टू मिल गई, ठीक है। ए थ्री फाइंड करते हैं, इधर देखते हैं ए थ्री, ए थ्री क्या होता है, ए प्लस टू डी होता है, ठीक है। ए की वैल्यू कितनी है, माइनस फोर है, प्लस टू, और डी की वैल्यू कितनी है, टू है। तो ए थ्री की वैल्यू कितनी मिल जाएगी, माइनस फोर प्लस फोर, ये तो जीरो मिल गया। ए थ्री की वैल्यू आ गई हमारी जीरो, ठीक है। ए फोर फाइंड करते हैं, ए फोर क्या हो जाएगा, A plus three D, A four equals to A की value minus four plus three into D की वैल्यू टू, तो A four equals to minus four plus six, तो A four equals to ए फोर हमें टू मिल जाएगा। ए फाइव भी फाइंड करना है। ए फाइव क्या होता है, A plus four D, A five equals to A की value minus four plus four into two, A five equals to minus four plus eight, A five की वैल्यू कितनी हो जाएगी, फोर हो जाएगी। ठीक है, ए फाइव तक ही चाहिए था, तो ए टू हो गया, ए थ्री हो गया, ए फोर हो गया और ए फाइव हो गया। सारी वैल्यू हमने निकाल ली। तो इस तरीके से ये वाला क्वेश्चन भी हमारा कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद इसका लास्ट पार्ट दिया हुआ है। लास्ट पार्ट में क्या बोला गया है, देखो लास्ट पार्ट में कहा गया है कि ए वन की वैल्यू फाइंड करो, ए टू दिया हुआ है। फिफ्थ क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, ए टू दिया हुआ है, कितना है थर्टी एट, और देखो A three A four A five find करना है और ए सिक्स दिया हुआ है, ए सिक्स दिया है माइनस ट्वेंटी टू। ठीक है, देखो बच्चा क्या क्या दिया हुआ है, एक बार फिर से यहाँ पर लिख लेते हैं। फिफ्थ वाला ए टू दिया है थर्टी एट और ए सिक्स दिया है माइनस ट्वेंटी टू। ठीक है, देखो कैसे करेंगे। सबसे पहले तो ए टू क्या होता है, ए टू होता है हमारा ए प्लस डी, कितना है थर्टी एट है ना, इसको इक्वेशन वन ले लेंगे। ठीक है, इसके बाद में क्या दिया है, ए ए सिक्स दिया है, ए सिक्स को लिख सकते हैं A plus five D, minus twenty two दिया है, इसे ले लेंगे दूसरी इक्वेशन। इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करेंगे। फ्रॉम इक्वेशन वन एंड टू, तो फर्स्ट वाली इक्वेशन है A plus D equals to thirty eight और दूसरी वाली है A plus five D equals to minus twenty two. Solve करना है, साइन चेंज करने पड़ेंगे, साइन चेंज कर देंगे, जहाँ माइनस होगा वहाँ प्लस, ये माइनस का ए प्लस का सबट्रैक्ट हो गया, ये माइनस की वैल्यू ज़्यादा है प्लस की वैल्यू कम है, फाइव से वन जाएगा तो बचेगा यहाँ पर minus four D equals to, ये दोनों प्लस के ही हैं, ऊपर भी नीचे भी ऐड कर देंगे तो eight two ten, three two five and one six. ठीक है, अब देखो ये निगेटिव की वैल्यू यहाँ है और मल्टीप्लाई है तो इधर भेज देंगे तो डिवाइड में आ जाएगी, फोर से डिवाइड करेंगे तो आएगा फिफ्टीन, डी की वैल्यू यहाँ से मिल जाएगी माइनस फिफ्टीन, डी की वैल्यू आ गई। और जब बच्चा डी की वैल्यू आ गई तो ए की वैल्यू भी फाइंड कर लेंगे। ए की वैल्यू कैसे फाइंड करेंगे, डी की वैल्यू को इक्वेशन वन में पुट कर देते हैं, तो value of D put in equation one, equation one है हमारी A plus D equals to thirty, D की वैल्यू पुट कर दो, माइनस का फिफ्टीन, equals to thirty eight, minus के फिफ्टीन को उधर भेज दो तो a equals to thirty eight और ये निगेटिव इधर आ जाएगी तो पॉजिटिव हो जाएगी, ऐड कर देंगे तो ए की वैल्यू कितनी मिल जाएगी, ये थ्री हो जाएगा और ये फाइव, तो अच्छा ए की वैल्यू फिफ्टी थ्री मिल जाएगी। पहला टर्म जो होगा वो क्या होगा, ये हमारा क्या है, ये ए वन ही तो है, ये हो गया हमारा फिफ्टी थ्री। अब क्या क्या फाइंड करना है, देखो सबसे पहले तो ए वन ही फाइंड करना था जो कि हमने पहले ही फाइंड कर लिया, कितना होगा, सॉरी फिफ्टी थ्री होगा, ठीक है। ए टू दिया है, A three A four A five find करना है, ठीक है। ए थ्री फाइंड करते हैं, ए थ्री क्या हो जाएगा, ए थ्री इक्वल्स टू हम लिख सकते हैं ए प्लस टू डी, तो ए थ्री इक्वल्स टू ए की वैल्यू कितनी है, पहला टर्म, पहला टर्म आया है फिफ्टी थ्री, ठीक है। तो यहाँ पर लिख लेंगे fifty three plus two into D की वैल्यू कितनी है, डी की वैल्यू है minus fifteen, minus fifteen, A three equals to fifty three, ये माइनस बाहर आ जाएगा, फिफ्टीन टू जा थर्टी, तो ए थ्री की वैल्यू यहाँ से मिल जाएगी ट्वेंटी थ्री, ए थ्री हो गया, ठीक है। ए फोर फाइंड करते हैं, A four equals to A plus three D, then A four equals to A की वैल्यू फिफ्टी थ्री है प्लस थ्री इंटू डी की वैल्यू माइनस फिफ्टीन है, A four equals to fifty three, ये माइनस बाहर आ जाएगा, ये हो जाएगा forty five. A four equals to इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे, ये एट यहाँ पर हो जाएगा और यहाँ पर फोर से फोर जीरो, ठीक है। तो ए फोर की वैल्यू आ जाएगी एट। ए फाइव भी फाइंड करना है, ए फाइव भी फाइंड कर लेते हैं, एंड ए फाइव क्या हो जाएगा, A plus four D, then A five equals to A की वैल्यू कितनी है, ए की वैल्यू है फिफ्टी थ्री प्लस फोर और डी की वैल्यू कितनी है, डी की वैल्यू है minus fifteen, then A five equals to fifty three, ये माइनस बाहर यहाँ पर sixty, A five equals to subtract कर देंगे तो माइनस सेवन, ए फाइव की वैल्यू भी आ जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर देखो A one, A three, A four और ए फाइव की वैल्यू कहा था फाइंड करने के लिए, तो इस तरीके से हम लोग फाइंड कर लेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से ये वाला क्वेश्चन भी यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा, इसकी सारी वैल्यूज हम लोग फाइंड कर लेंगे।